हेलो स्टूडेंट्स, ये लेक्चर नंबर थ्री है, chapter number twenty one, natural vegetation and wild life. तो इसमें हम अभी स्टार्ट करने वाले हैं नेचुरल वेजिटेशन का जो टॉपिक है, इसको हम स्टार्ट करेंगे। नेचुरल वेजिटेशन का मतलब क्या होता है? नेचुरली ग्रोन वेजिटेशन, जो वेजिटेशन अपने आप उगती है उसको हम क्या बोलते हैं? नेचुरल वेजिटेशन। यानी कि जो फॉरेस्ट एरियाज़ हैं इंडिया के अंदर, उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो फॉरेस्ट आपको पता है किसी ने लगाई नहीं है, फॉरेस्ट जो होते हैं वो नेचुरली ग्रोन होते हैं, ठीक है। तो इसी वजह से हम नेचुरल वेजिटेशन यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं, नेचुरल वेजिटेशन, ठीक है। तो इसमें जो भी फॉरेस्ट आते हैं, जिस टाइप के अलग-अलग फॉरेस्ट होते हैं, उसके बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। India is bestowed with a diversified natural vegetation. तो इंडिया का जो क्लाइमेट है, जिस हिसाब का है, जिस टाइप का है, तो यहाँ पर आपको अलग-अलग टाइप के फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं, ठीक है। Due to its diversified climate, ठीक है, क्लाइमेटिक एंड इट्स लोकेशन, ठीक है। This is mainly because of the different soil. देखो यहाँ पर अलग टाइप की सॉइल मिलेगी, क्लाइमेटिक कंडीशन मिलेंगे, फिजिकल फीचर्स मिलेगा, रिलीफ मतलब हाइट पर है कोई जगह या कोई प्लेस जो है वो प्लेन्स में है, तो इसी वजह से ये कुछ सेवरल फैक्टर है, इसी की वजह से नेचुरल वेजिटेशन यहाँ पर बहुत अलग-अलग टाइप की मिलती है। Soil, climatic condition, physical features and relief of the country, ठीक है। आगे देखिए ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। देखिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है फॉरेस्ट। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट ज़्यादातर ट्रॉपिकल एरियाज़ में पाए जाते हैं और इक्वेटोरियल रीजन पर पाए जाते हैं, ठीक है। जहाँ पर ज़्यादा गर्मी होती है, जहाँ पर हीट ज़्यादा होती है, और आपको पता है इक्वेटोरियल रीजन पर ज़्यादा गर्मी होती है, इसी की वजह से ज़्यादातर ये फॉरेस्ट जो है इक्वेटोरियल रीजन में पाए जाते हैं। तो इंडिया का जो वेस्टर्न सदर्न पार्ट है, तो सदर्न पार्ट में ट्रॉपिकल क्लाइमेट होता है, क्योंकि आपको पता है कि जो सदर्न पार्ट है वो इक्वेटोरियल रीजन के पास में है और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और इक्वेटोरियल इक्वेटर के बीच में आता है। इसी वजह से हम इसको क्या बोलते हैं? ट्रॉपिकल रीजन बोलते हैं। तो इस रीजन में ये फॉरेस्ट ज़्यादातर पाए जाते हैं और कुछ फॉरेस्ट जो है वो नॉर्थ ईस्ट में भी पाए जाते हैं, ठीक है। देखिए Tropical rain forest are found along the rainy slopes of the Western Ghat. देखिए वेस्टर्न घाट जो है आपको पता होगा वेस्टर्न घाट्स कौन कौन से स्टेट्स में है। महाराष्ट्र है, कर्नाटक है, गोवा है, केरला है, ठीक है। तो ये जो एरियाज़ हैं ये वेस्टर्न घाट्स के एरियाज़ हैं, यहाँ पर ये फॉरेस्ट ज़्यादातर पाए जाते हैं। The hills of eastern India, देखो मैंने आपको बताया ईस्टर्न इंडिया में भी पाए जाते हैं, अंडमान निकोबार आइलैंड्स हैं and in some parts of West Bengal, Orissa. These areas experience a lot and humid climate, a hot and humid climate, hot and humid climate होना चाहिए with a short dry season. The average rainfall is around 200 centimetre. तो बारिश भी ज़्यादा होती है। तो ट्रॉपिक्स के आसपास जो एरियाज़ हैं वहाँ पर, इक्वेटोरियल रीजन के आसपास जो एरियाज़ हैं वहाँ पर ज़्यादा बारिश होती है। उन बारिश की वजह से ही ये जो फॉरेस्ट है वो डेवलप हो जाते हैं। और हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए, ठीक है। ये काफ़ी ज़्यादा डेंस होते हैं। इस यहाँ पर जो ट्रीज़ होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा बड़े होते हैं, उनके पत्ते जो होते हैं बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े होते हैं। ट्रीज़ की हाइट काफ़ी ज़्यादा होती है। So most of the trees in these forest are either evergreen और सेमी एवरग्रीन, ठीक है। तो इन ट्रीज़ जो होते हैं वो एवरग्रीन होते हैं ज़्यादातर और सेमी एवरग्रीन, मतलब कि जो पतझड़ होती है, ठीक है, वो नहीं होता है। ट्रीज़ जो है अपनी लीव्स को नहीं छोड़ते हैं। Thick underground undergrowth are found in this forest. The important trees are ebony, rosewood, ठीक है, एबनी, रोजवुड एंड महागोनी। तो ये जो कुछ मैंने नाम बताया ये ट्रीज़ के नाम हैं। तो ये, ये जो ट्रीज़ हैं ये यहाँ पर पाए जाते हैं इस एरिया में। The commercial use of these hardwoods is difficult as large number of trees are found together at a one place. तो इनका कॉमर्शियल यूज़ बहुत कम हो पाता है क्योंकि इन ट्रीज़ की जो वुड है या इनको बाहर निकालना ही बहुत बड़ा टास्क होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा डेंस एरिया है, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट है ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट। तो ये जो फॉरेस्ट है ये वाइडली स्प्रेड है इंडिया में। इन इन्होंने इनका जो एरिया है काफ़ी ज़्यादा है all over the India. These are the most widely spread forest of the country. They are found in the Western Ghat, Western Ghat south में है, और to the Shivalik hills in the north. तो शिवालिक हिल्स यानी कि जो हिमालयाज का सदर्न पोर्शन है वहाँ पर भी ये पाए जाते हैं। They are found in the regions where rainfall is 100 to 200 centimetre.
तो जहाँ पर बारिश, ऐसे एरियाज जहाँ बारिश 100 टू 200 सेंटीमीटर होती है, इन एरियाज में ये जो फॉरेस्ट है पाए जाते हैं। The trees found in these forest are teak, sal, sandalwood, rosewood, ebony, शीशम, देवदार, खैर, महुआ, बैम्बू। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ट्रीज हैं जो ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। The wood of these trees is used for furniture making and building construction. तो इनकी जो लकड़ियाँ हैं वो फॉरेस्ट में आ, से निकाली जाती है और फर्नीचर वगैरह और बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में इनका इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो ये दो हमने फॉरेस्ट के बारे में पढ़ा। आप इनको अपनी बुक में अच्छे से रीडिंग लगा के के पढ़िए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।